जब कोई चीज हमें उम्मीद से बेतर मिल जाती है और हमने जिसके बारे में इतना उम्मीद नहीं किया हो सोचा नहीं हो और वैसा हो जाए तो कितना अच्छा लगता है खुश होना स्वभाविक है कुछ ऐसा ही है वेब सीरीज दो गुपारे के साथ वैसे तो जियो सिनेमा ओडिटी पर या वैब सीरीज जो है 20 जुलाई से हर दिन एक एपिसोड इस्ट्रीम हो रही है यानि कि अनलोक हो रही है तो आज इसके सारे के सारे एपिसोड जो है वो अनलोक हो चुके है और यकीन मानिए 6 एपिसोड से लेकिन 22 से 24 मिनट के हर एपिसोड है और आपको ऐसा रखता है जैसे आपको इस सवा दो घंटे की फिल्म जो है उसे 6 टुकरों में देख रहे है हर एपिसोड में अपने आप में नयापन लिये हुए है एक अलग तरह का मैसेज लिये हुए है किसी को देखकर आपको जो है मुस्कुरहाट आएगी गुदगुदी सा एसास होगा कुछ को देखकर आपकी आँखों में नमी आ जाएगी और कुछ जो है आपके रोंगटे खड़े कर देंगे मतलब कि हर वेप सेरीज का जो एपिसोड है वो बहुत ही प्यारा बन पड़ा है लगता है कि या वेप सेरीज खतम ही की हो जाता है इतना जल्दी बहुत ही सादगी से बहुत ही सरलता से और इतनी सितलता के साथ ये वेप सेरीज को मैं कहना चाहँगा क्योंकि आज की हर वेप सेरीज जो है मेरी जिसके बारे थोड़ी दर में बात करते है पहले content को समझते है किसका content कहानी क्या है जिसके कारण यह website जो है इतनी उंदा बन पड़ी है इतनी बढ़िया बन पड़ी है तो कहानी है पूरे सहर में रहने वाले एक दादा जी जिसे आजोबा कहते हैं वो रहते हैं और उनके घर एक पेइंगेस्ट रहने आता है यानि कि रोहित जिसका नाम है सितार्थसो असल जिंदगी में और जो दादा जी है आजोबा वो मुहन अगासे जी है तो इन दोनों के बीच में एक रिस्ता डेवलप होता है मकान मालिक और जो है रोहित वो अपने अंदर एक अलग तरह का कंसेप्ट रखा है मिलाने वाला कंसेप्ट जिसके अंदर एक अलग तरह की कंसेप्ट है और इसके जरीए वो अपने आपको भी उड़ा कर रखा है दोनों गुबारे जब मिलते हैं तो माहौल कैसा हो जाता है गुबारे ज साल पहले छोटे बेटे बेटे का द्यान हो चुका है मोड़ा बेट हो परिवार पेशाएं और पूने के आसपास उनके परिवार में बहु है और एक पोटी तो इस अगर हम एक्टिंग की बात करें तो मोहन अगासी जी आजूबा के रोल में बहुत ही अच्छे दिख रहे हैं और वो हमारे चेहरे पर जो मुस्कुराहट लेकर आते हैं जब वो डाटते हैं तो भी मुस्कुराहट आती है और जब वो गुस्ता करके प्यार सा समझाते हैं बहुत ही अच्छे लगती है बाकी के कराकारों का काम भी बढ़ियां है कहाने के साब से दो बाल कराकार भी है उनकी भी तारिफ की जानी चाहिए फिल्म के राइटर और डिरेक्टर जो है वरुन निर्वेकर उनकी सोच की मैं तारिफ करना चाहूंगा और उनका जो से फुल के तरीके से लोगों को हसाते गुद्गुदाते हुए एक नहीं तरह से मतलब एक वेब स्रीज का निर्मांद किया है जिसमें कि आपको बहुती अच्छा फिल होता है सबसे बड़ी बात होती है तरह सारी चीजे मिलती है लेकिन इन सब के बावजुद सारी की सारी चला रहे हो चाहे आजोबा और दोनों मिलकर भी चला रहे हैं तो किसी ने भी कभी कोई हैलमेट नहीं पहना यह मुझे जो चीज है बहुत खटक रही थी पताने क्या मन कर रहा था क्योंकि इसके उपर भी आपको सोचना चाहिए ऐसा लगता है कि यह से आप जो है ट्राफिक चाहूंगा कि यह से पूरी तरह से अराम से अपने परिवार के साथ बैठिए देखिए मुस्कुराइए और आनंद लीजिए खुशी का क्योंकि यह बहुत अच्छी बन पड़ी है और इसी के साथ मैं इस वेपसरीज को देना चाहूंगा 3.5 स्टार आउट और 5 अगर फेले वीडियो में एक नए वीडियो के साथ नमस्कार ओम शांती